Hello friends, welcome back to my channel Tech Saabji. दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Tech Saabji में। दोस्तों काफ़ी लंबे समय से वीडियो नहीं आई थी चैनल पर, सो फाइनली वीडियो लेकर आया हूं मैं आपके लिए एक नॉलेजफुल वीडियो के साथ में आया हूं। तो दोस्तों मैं आज जो बात करने वाला हूं, आज बात करूंगा एक स्कॉलरशिप्स के बारे में जो कि स्टूडेंट्स को काफ़ी लंबे समय से उनको इंतजार रहता है कि ये वाली स्कॉलरशिप कब स्टार्ट हो रही है। तो दोस्तों फाइनली अब वेबसाइट पर आ चुकी है और आप इसको आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों इसमें जब आप E N T data dot in website को लॉगिन करते हैं तो दो, आपको दोनों स्कॉलरशिप आपको यहाँ दिख जाती है, NTSE scholarship और एक NMMS scholarship, यानी दोनों ही स्कॉलरशिप्स का स्टूडेंट्स को हमेशा इंतजार रहता है, प्रत्येक वर्ष इंतजार रहता है, क्योंकि ये काफ़ी वैल्यूबल होती है स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि इसमें एक स्कॉलरशिप के अंदर अच्छा खासा पैसा भी मिलता है। तो दोस्तों बात करते हैं इसकी स्कॉलरशिप के बारे में पूरी डिटेल के साथ में। तो दोस्तों बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा और शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को जरूर देखिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं, जब दोस्तों आप E N T data dot in website को लॉगिन करते हैं तो दोस्तों आपको ये वेबसाइट ओपन हो जाती है। तो दोस्तों यहाँ जब आप देखेंगे तो दोस्तों एक चीज़ और मैं बताना चाहता हूँ, ये जो वेबसाइट जारी की गई है Uttar Pradesh के स्टूडेंट्स के लिए है, बाकी और स्टेट्स के लिए हो सकता है ऑनलाइन आ जाए या फिर ऑफलाइन राजकीय स्कूलों से आप आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये इस बार Uttar Pradesh के यदि आप मूल निवासी हैं तो आपको इस वेबसाइट से ऑनलाइन ही अप्लाई करना है। तो दोस्तों कैसे आप अप्लाई करेंगे और क्या-क्या इसकी एलिजिबिलिटीज़ हैं वो मैं सारी डिटेल इसमें बताने वाला हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे क्लास एट्थ की स्कॉलरशिप यानी NMMS scholarship के बारे में। दोस्तों इसी स्कॉलरशिप के अंतर्गत जो निर्धारित जो अर्हता रखी गई है वो मैं बताना चाहता हूँ। यहाँ से आप रीड इंस्ट्रक्शन पर क्लिक करने के बाद भी आप यहाँ इस पर पढ़ सकते हैं। जो आप यहाँ क्लिक करेंगे तो दोस्तों राष्ट्रीय आय योग्यता छात्रवृत्ति यानी जो कि NMMS scholarship है, जो क्लास एट्थ में की स्टूडेंट्स जो अध्ययनरत हैं उनके लिए अप्लाई की जाती है। दोस्तों इसमें जो रखी गई है अर्हता वो है यानी स्टूडेंट्स जो सेवेंथ क्लास में उसकी जो परसेंटेज है वो 55% होनी चाहिए सेवेंथ क्लास में, और यदि वो जनरल ओबीसी से है तो उसके लिए 55% मांगी जाती है पिछली क्लास यानी सेवेंथ क्लास में, और यदि एससी और एसटी स्टूडेंट्स है तो उसके लिए 5% की छूट जाती है, यानी, यानी 50% यदि उसके अंक हैं तो वो उसके आसानी से इसमें अप्लाई कर सकता है, यानी वो आवेदन कर सकता है। तो दोस्तों साथ ही साथ इसमें जो पेरेंट्स की जो इनकम रखी गई है वो 1.5 लाख से अधिक नहीं होनी चाहिए। और दूसरा दोस्तों इसको जो एग्जाम डेट रखी है वो 13 दिसंबर में इसका एग्जाम होगा, जिसमें एग्जाम में जो क्वालिफाई कर जाएंगे तो वो इस स्कॉलरशिप लेने के लिए अहर हो जाते हैं। दोस्तों इसका जो आवेदन की जो लास्ट डेट है वो 10 नवंबर तक है और इसमें 10 नवंबर तक आप आवेदन करेंगे। काफ़ी छोटा सा यानी कुछ थोड़ा कम समय दिया गया है इस स्कॉलरशिप का। तो दोस्तों और इसमें जो आवेदन करेंगे इसमें राजकीय यानी फुली गवर्नमेंट स्कूल के स्टूडेंट्स आवेदन करेंगे और गवर्नमेंट एडिट के स्टूडेंट आवेदन करेंगे। और दोस्तों तो इसमें केंद्रीय और नवोदय आवासीय स्कूल के स्टूडेंट्स में आवेदन नहीं कर सकते। और दोस्तों दूसरी स्कॉलरशिप के बारे में जो बात करते हैं हम, जो क्लास टेंथ से है, जो स्टेट NTSE scholarship है, तो यहाँ इसमें कोई भी इसकी कोई भी स्टूडेंट्स किसी भी स्कूल से हो या नवोदय से, जवाहर से, वो इसमें आवेदन आसानी से कर सकते हैं। इसमें किसी की कोई बाउंडेशन नहीं रखी गई है और ना ही इसमें नाइन्थ क्लास में कोई आपसे परसेंटेज मांगी जाती है। आप इसमें यदि आप टेंथ क्लास में स्टडी कर रहे हैं तो आप इसमें आसानी से आवेदन कर सकते हैं। और इसका एग्जाम जो होगा वो भी तेरह तारीख का, तेरह दिसंबर का एग्जाम होगा और इसकी जो लास्ट डेट है वो भी दस नवंबर रखी गई है, तो आप इसे आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों इसमें एक चीज़ और मैं बताना चाहता हूँ, ये जो फॉर्म है NMMS यानी राष्ट्रीय आय योग्यता छात्रवृत्ति के लिए आप दो स्टेप में फॉर्म भरा जाएगा। उसी तरीके से NTSE जो scholarship है जो क्लास टेंथ के लिए रखी गई है, तो दोस्तों इसके लिए तीन स्टेप में फॉर्म भरा जाएगा और इसमें फ़ी भी निर्धारित की गई है जो कि जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए फिफ्टी रुपीज़ है और एससी एंड एसटी के लिए तीस रुपये है। दोस्तों एक चीज़ और मैं बताना चाहता हूँ, इसमें फर्स्ट स्टेप में जो आप इसको रजिस्ट्रेशन करेंगे, रजिस्ट्रेशन करने के बाद में दोस्तों एक एप्लीकेशन फॉर्म इसमें निकलता है जो कि आपको अपने स्कूल से वेरीफाई कराना होता है। उसके बाद में डॉक्यूमेंट अपलोड आपको करना है। डॉक्यूमेंट अपलोड पर जब आप क्लिक करते हैं दोस्तों, इसमें डॉक्यूमेंट अपलोड के लिए काफ़ी टेक्निकल चीज़ें मांगी गई हैं। तो दोस्तों यहाँ पर फोटो अपलोड करना है, सिग्नेचर अपलोड करना है, स्कूल सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है। उसके बाद स्कूल सर्टिफिकेट वही है दोस्तों जो फर्स्ट स्टेप में आप रजिस्ट्रेशन करके एक प्रिंट निकालेंगे जिसमें आपके प्रिंसिपल की मोहर लगती है स्कूल की, जिसमें स्कूल में आप पढ़ रहे हैं। इस तरीके दोस्तों इनकम है और उसके बाद कास्ट सर्टिफिकेट मांगी है यदि आप कास्ट से बिलोंग करते हैं और बाकी चीज़ें आप देख ही रहे हैं दोस्तों। और दूसरी चीज़ है यहाँ पर आपको जो फाइल जो सेव करनी है उसका फाइल का जो टेक्निकल फाइल मांगी है how to upload. यहाँ फाइल का मैं बताना चाहता हूँ दोस्तों, काफ़ी स्टूडेंट्स के लिए प्रॉब्लम ये है कि फाइल किस तरह से अपलोड करनी है। यदि आप फोटो की फाइल को यदि आप सेव करेंगे तो P H O T O photo इस तरीके से आप लिखेंगे और रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपका जनरेट हुआ है इस तरीके से फाइल को सेव करेंगे। इसी तरीके से सिग्नेचर को आप सेव करेंगे एस I ji capital में और रजिस्ट्रेशन नंबर जो जनरेट हुआ है उसको आप यहाँ पर लिखना है। इसी तरीके से आपको कास्ट का, यदि आप कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड कर रहे हैं तो आपको इस तरीके से फाइल तैयार कर लेनी है। तो दोस्तों बिना इस फाइल के आप आसानी से इस फॉर्म को नहीं भर सकते क्योंकि काफ़ी टेक्निकल फॉर्म है। तो दोस्तों I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा, जिससे कि आपको आने वाली और भी ऐसी वैल्यूबल वीडियो मिलती रहे और आपको नोटिफिकेशन भी मिलते रहे।